दोस्तों, ये दोनों Amplifier को कैसे कनेक्ट करना है यह मिक्सर के साथ आज की इस video में हम बताने वाले हैं। दोस्तों, ये वीडियो खास करके वह भाई लोग के लिए होने वाली है जो भाई लोग अभी तक नहीं पता है कि Amplifier को कैसे मिक्सर के साथ कनेक्ट किया जाता है या मिक्सर को कैसे Amplifier के साथ कनेक्ट किया जाता है। लेकिन मिक्सर को ज़रूरी नहीं है क्योंकि Amplifier डायरेक्ट आप Amplifier से भी सॉन्ग प्ले कर सकते हो, लेकिन ज़रूरी है माइक चलाने के लिए, ठीक है। तो कैसे करना है आज की इस video में बताने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं। hello doston, मेरा नाम अंकित है और आप देख रहे हैं Dj Ankiq. चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बारीकी से बताते हैं कि ये सारे जैक को कैसे कनेक्ट करें यह सारे Amplifier में और सारे चीज़ हम माइक या तो सॉन्ग प्ले करें, सारी चीज़ चला सकें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे Amplifier का इंट्रोडक्शन थोड़ा सा देना चाहता हूँ। ये Amplifier देख सकते हो, ये भी Ahuja का है, B R two five zero M, ठीक है, मतलब दो सौ पचास ये वाट का है, ठीक है, दो सौ पचास वाट का है, सीधा सीधी बात अगर बोलूँ तो ये भी दो सौ पचास वाट का है। तो ये हमारी Amplifier ओनली Ahuja की होने वाले दोनों, ठीक है। आप यहाँ पे कोई भी Amplifier यूज कर सकते हो, कोई भी, कोई दिक्कत नहीं है। और ये हमारी जो कि मिक्सर है, ये है स्टेंजर की, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हो, सिर्फ इसमें हम यह करने वाले हैं कि इसमें हम सिर्फ बिजली को नहीं देने वाले, ठीक है। आपको डायरेक्ट कनेक्ट करके दिखा देंगे, इसी प्रकार से कनेक्ट होता है। आप कहीं भी कोई भी वीडियो देखे हुए तो यही आपको बताने वाला है। प्लीज़ लास्ट तक देखना और चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो ये मैं बता दूं कि यहाँ पे मेरे पास काफ़ी सारे ऐसे कमेंट आते हैं जो कि काफ़ी सारे कमेंट में एक ही बात पूछा जाता है कि भाई आप कैसे कनेक्ट किए, क्या किए। और मैं हर वीडियो में प्रॉपर तरीके से बताया हूँ, जो भी वीडियो मेरा चेक करोगे वो हर वीडियो में प्रॉपर तरीके से बताया हूँ। बट कुछ लोगों को समझ में नहीं आ रही थी, शायद जो मेरी मिक्सर है वो मैं स्टूडियो मास्टर का कभी-कभी यूज़ कर लेता हूँ, उसके कारण वो जो मिक्सर है वो ज़्यादा पॉपुलर नहीं है। ये मिक्सर जो है ये हर बंदे के साथ, मतलब आ, हर एक डीजे वाले के साथ मिल जाता है स्टेंजर का, बट स्टूडियो मास्टर का बड़ा ही मिक्सर यूज काफ़ी ज़्यादा होता है, छोटा वाला थोड़ा कम होता है हमारे एरिया में, तो शायद इसी कारण होता था। तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। आज की इस video में मैं स्टेंजर का मिक्सर लाया हूँ और प्रॉपर तरीके से बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए दिखाता हूँ। यहाँ पे देख सकते हो ये हमारी Amplifier है। चलिए अब इसको कनेक्ट करके आपको हम बताते हैं। देखो गाइज, ये है हमारी जैक, ठीक है। सबसे पहले तो मैं एक जैक ले लेता हूँ और ये जैक को गाइज डायरेक्ट मैं देखो यहाँ पे आउटपुट और इनपुट का दोनों ऑप्शन है, ओके। यहाँ पे भी देख सकते हो आउटपुट इनपुट का दोनों ऑप्शन है, ठीक है। लेकिन आपको यहाँ पे करना ये है दोस्तों, यहाँ पे काफ़ी सारे जैक इसलिए दिए गए हैं, ये जो है ये हमारे है Ahuja की Amplifier मिक्सर, ठीक है, आ, मतलब Amplifier मिक्सर है, मतलब इसके साथ आप काफ़ी सारे वॉल्यूम दिए हुए हैं उस पार, ठीक है, मतलब आगे की साइड काफ़ी सारे वॉल्यूम इसमें दिए हुए हैं। तो आपको सिंपली करना ये है कि यहाँ पे देख सकते हो इनपुट में लगा देनी है इसकी, ओके। तो ये जैक जो हमारी निकली, ये हमारी कोई भी या तो लेफ्ट में दो या तो राइट में दो, देखो मैं राइट में दे देता हूँ, ठीक है। इसके साथ मैंने एक ऐसी वीडियो बना रखी है जो कि मेरी काफ़ी ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा पसंद की जा रही थी, तो इसके साथ मैं वीडियो ऑलरेडी ला चुका हूँ, ठीक है। तो देखो ये मेरा हो चुका है कनेक्ट, ओके।
दोस्तों ये सारे जो जैक दिए, जब और ज़्यादा Amplifier आप यूज करो और ज़्यादा मतलब नीचे Amplifier, तब आपको सारे जो जैक हैं ये यूज होने वाले, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो जैक है मैं यहाँ पे दे दे रहा हूँ, आप यहाँ से भी चला सकते हो और इससे भी थोड़ा थोड़ा चलता है, बट उतना साउंड आपको लाउड नहीं मिलता है। मैं एक बार चलाया था तो चला था, ठीक है, बट ये भी चलता है, ये भी चलता है, सब चलता है, ठीक है। लेकिन आप यहाँ पे दे सकते हो, यहाँ इसका आगे वॉल्यूम दिया गया है, इसके ये यू एक्स, ये यू एक्स वन और ये यू एक्स टू, इसका वॉल्यूम आगे, तो यहाँ से इसका वॉल्यूम आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। और ये जो है ये आपका चल जाएगा यहाँ पे, देख सकते हो राइट में, ओके। तो ये देखो, देख सकते हो दोस्तों, ये मेरा कनेक्ट हो चुका है, काफ़ी इजीली कनेक्ट हुआ, कोई भी दिक्कत कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। तो गाइज ये काफ़ी नॉर्मल सी चीज़ें हैं कनेक्ट करने की, ठीक है। और यहाँ पे आप ऑडियो जैक लगाओ, यहाँ पे माइक लगाओ, कुछ भी लगाओ, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अब यहाँ पे मैं एक इम्पोर्टेंट बात बना, बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे ये आउटपुट इनपुट, ये जब आपकी नीचे से Amplifier आएगी तो यहाँ पे आएगी, ठीक है, और यहाँ से जाएगी और यहाँ से निकल के जाएगी, ठीक है। इसके कारण दिया हुआ, मतलब नीचे अगर एक और Amplifier है तो ये देखो मैं यहाँ इनपुट में लगाया तो ये आएगी आउटपुट और यहाँ से निकल के जाएगी, इसके कारण ये सारी चीज़ें दी हुई है, ठीक है। तो यहाँ से आपको लेना है, ठीक है, कनेक्शन। ये देख सकते हो गया मेरा Amplifier मिक्सर है, बार बार मैं बता रहा हूँ, कोई भी दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको वीडियो में, ठीक है। तो ये कनेक्ट हो गया। अब यहाँ पे आपको ऑडियो जैक भी लगा देते हैं ताकि संतुष्टि मिल जाए। तो ये मैंने ऑडियो जैक लगा दिया, तो ये देख सकते हो ये हो गई मेरी Amplifier पूरी तैयार। बस स्विच ऑन करो, सॉन्ग को लगाओ और आपका जो स्पीकर वायर है वो आप कनेक्ट करो। ये ड्राइवर यूनिट रखा हुआ, अभी कनेक्ट नहीं करने वाले, इसमें हम ड्राइवर यूनिट ही चलाते हैं और इससे भी हम ड्राइवर यूनिट ही चलाते हैं, ठीक है। तो ये इस प्रकार से ये कनेक्ट हो गया है, ठीक है। देख सकते हो यहाँ पे ड्राइवर यूनिट में है और ये इसमें फीडबैक में हम फीडबैक चला रहे थे, छोटा-छोटा फीडबैक है, तो इसके लिए मैं यहाँ पे दिया हुआ, ठीक है। तो ये फिक्स हो गया है। इसी तरह से आपका कनेक्ट करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।